Hello everyone, this is Anmol. So जो इमिग्रेशन की तरफ से नई अपडेट्स आई हैं उन्हीं को डिस्कस करने जा रहे हैं एंड इसको समझना ना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो पहली अपडेट तो ये आई है कि भाई जो टेम्परेरी रेजिडेंट्स हैं उनकी गिनती को ये कम कर रही हैं। बेसिकली एक कैप लगाया जाएगा। स्पाउजल Work Permit है उनमें भी चेंजेस लेकर आए हैं। मास्टर्स कर रहे हो या पीएचडी कर रहे हो आप, तब एलिजिबल हो अपने अपने स्पाउस का Work Permit अप्लाई करने के लिए। साथ ही साथ उन्होंने कुछ ऐसे कोर्सेज की भी लिस्ट दी है कि अगर आप इन सभी की पढ़ाई कर रहे हो देन आप इनवाइट कर सकते हो। तो एक तो ये अपडेट थी एंड एक जो LMIA होती है उसकी जो वैलिडिटी होती है वो 12 महीनों से 6 महीने की कर दी है। हम बात करें ना ये स्पाउजल ओपन Work Permit की, भाई इसका ट्रेंड इतना ज़्यादा हो चुका था, प्लस टू की पढ़ाई करी है, एकदम से मैरिज फिक्स करा दी, ऐसा करके कॉन्ट्रैक्ट बना लिया कि भाई ये Canada चली जाएगी लड़की एंड लड़के को बुला लेगी। एंड उसके रिजल्ट बहुत अलग अलग देखने को मिले। कुछ केसेस में पता लगा कि कोई बंदा आ ही नहीं पाया, यानी किसी ने कुछ गलत स्टेप ले लिया। तो वो सब चीज़ें सोशल मीडिया पे इतनी ज़्यादा वायरल हो रही थी, तो कहीं ना कहीं इनको भी तो पता लग ही रहा था। एंड उन केसेस की भाई गिनती भी बढ़ गई थी, बहुत लोग इसी हिसाब से Canada आ रहे थे। तो काफ़ी एक बड़ी अपडेट है ये। तो बहुत ज़्यादा अपडेट्स आजकल देखने को मिल रही हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भाई पॉलिटिक्स है, कुछ कहते हैं कि पहले उन्होंने एकदम से इतने लोग बुला लिए, अभी उनको रियलाइज़ हो रहा है कि इनकी मिस्टेक है। तो देखो, जब भी बात होती है कि इमिग्रेशन की, पॉलिटिक्स की, आपको भाई दुनिया भर के ओपिनियन सुनने को मिल जाएंगे एंड आप हमेशा कंफ्यूज रहोगे। एंड मैंने हर एक वीडियो में यही मेंशन करता हूँ, IRCC हमेशा ऐसे ही सरप्राइज लेकर आती है। क्या होता है, सभी लोग अपने काम में बिजी है, कोई अपना एक्सपीरियंस पूरा कर रहे हैं, एकदम से अपडेट आती है कि भाई ये लोग एलिजिबल नहीं होंगे, इनका वीज़ा नहीं लग पाएगा। एंड उन्होंने भाई पूरी डेट्स भी मेंशन करी हैं कि कब से ये सब वैलिड है, जो भी मैंने आपको अपडेट्स बताई हैं। एंड इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर रहा हूँ ताकि आप दोबारा उसको चेक कर सको, क्योंकि हर एक इन्फॉर्मेशन भी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे चेक करनी चाहिए। ये अपडेट्स तो देखो आ गई हैं, बट अभी यहाँ से कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं हम। इतनी भी इन्होंने इन्फॉर्मेशन निकाली है ना, जब भी ये कोई अपडेट निकालते हैं, अगर आप वेबसाइट पे रीड करोगे, हमेशा कुछ इस तरीके से ही डिस्क्राइब किया जाता है कि Canada एक वेलकमिंग कंट्री है, हम लेबर शॉर्टेज को फिल करने की कोशिश कर रहे हैं एंड हमारा शुरू से एम यही रहता है। सेम टोन में ही बात होती है स्टार्टिंग में कि ऐसा करके जो लेबर शॉर्टेज है, स्किल्ड वर्कर्स हैं, वो कंस्ट्रक्शन में काम कर रहे हैं, काफ़ी हेल्प हुई है हमारी, तो हम चाहते हैं कि सभी का एक अच्छा फ्यूचर बन सके, उन्होंने मेंशन किया होता है। तो यहाँ पे अगर हम एक कंक्लूजन निकालने की कोशिश करें तो हमें कुछ ना कुछ यहाँ से आइडिया मिल सकता है। इन्होंने ये अपडेट निकाली है ना स्पाउजल ओपन Work Permit की कि भाई ये ये कोर्सेज एलिजिबल है। एक बार इसको याद रखो। अभी मैं एक दूसरी चीज़ आपके सामने लेकर आ रहा हूँ। Prince Edward Island एक प्रोविंस है Canada की, वो एक आइलैंड है छोटा सा, वहाँ पे कुछ पीआर के प्रोग्राम्स हैं।
एक अटलांटिक इमिग्रेशन प्रोग्राम है अटलांटिक Canada का, तो उस प्रोग्राम ने उस प्रोग्राम में उन्होंने मेंशन करा कि जो child care and health care है उन्हीं को हम प्रायोरिटी देंगे, उन्हीं को इंडोर्समेंट मिलेगी, उन्हीं को उस प्रोग्राम में पीआर मिलेगी जो इस फील्ड में अपनी फाइल लगा रहे हैं। उन्होंने इस चीज़ का मेंशन कर दिया। अगर आप बीसी की हेल्थ पीएनपी देखोगे, अंटारियो के ड्रॉज देखोगे हेल्थ केयर के, अगर बात करें हम कंस्ट्रक्शन की, कंस्ट्रक्शन का इन्होंने एक नोवा स्कोशिया ने अपनी तरफ से एक प्रोग्राम निकाला था, है ना, कंस्ट्रक्शन का एक पायलट प्रोग्राम निकाला था। तो जो नई अपडेट्स ये निकाल रहे हैं Work Permit के लिए, वो कहीं ना कहीं यही हाईलाइट कर रहे हैं कि जो बाकी कोर्सेज हैं, जो फूड के रिगार्डिंग हो गए, रिटेल के रिगार्डिंग हो गए, अगर आप हर एक अपडेट देखोगे ना, उनमें जिक्र कंस्ट्रक्शन का, हेल्थ केयर का, इसी का होता है। मैं बार बार यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ सभी को कि अगर भाई आपका प्लान है यहाँ पे आने का, या अभी आप यहाँ पे हो, उन्हीं को ही टारगेट करो जिसकी इमिग्रेशन डिमांड कर रही है। कि Canada में अच्छी चीज़ें क्या हैं, बुरी चीज़ें क्या हैं। सब लोग कहते हैं कि भाई इस कंट्री में अच्छा हेल्थ केयर सिस्टम नहीं है। इन्होंने ये भी कहा था इनका Canada का एक्सपीरियंस है। जो एक एक्सप्रेस एंट्री के बारे में सभी ने सुना होगा, उसमें जो ड्रॉज आते थे सभी उसमें फाइल लगा रहे थे। भाई ये कहना चाहते हैं जिन्होंने Canada में काम करा है, हो सकता है कि उसमें हमें ज़्यादा ड्रॉज देखने को मिले। इसका मतलब कि भाई उन्हीं में कंपटीशन होगा, जिनका ज़्यादा एक्सपीरियंस है, जिनके नॉक की ज़्यादा डिमांड है, उन्हीं को ही ज़्यादा चांसेस मिलेंगे अपनी पीआर की फाइल लगाने के। Canada का वेदर है वैसी ही इनकी अपडेट्स हैं। अगर हम न्यू ब्रंसविक की साइड जाएं, उनका भी एक प्रोग्राम आया था। ट्रक ड्राइवर्स को नोवा स्कोशिया की AIP प्रोग्राम में रिमूव करा हुआ है एंड Prince Edward Island वालों ने भी रिमूव करा हुआ है। अपने हिसाब से देखें तो ट्रक ड्राइवर्स के बिना सब कुछ मुश्किल है, बट वो इस चीज़ को हाईलाइट ही नहीं कर रहे। अभी न्यूज़ चैनल पे कुछ और तरीके से आपको व्यू पॉइंट बताने की कोशिश करेंगे, तो मैं तो सिर्फ आपको इतना रेकमेंड कर सकता हूँ, बट जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है इस कंट्री में या फिर मैंने ऑब्जर्व करा है, मैं तो सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ जिसकी डिमांड है उसकी तरफ ध्यान दो, जो अपडेट्स हैं टाइम के साथ वही अपने एक्शंस लो, अदरवाइज बहुत कम टाइम आपके पास रह सकता है। अगर आपको भी Work Permit मिल ही चुका है तीन साल का, सही प्रोविंस में आप उसको यूज़ करो, सही एक फील्ड में अप्लाई करो, सही और भी इनकी काफ़ी अपडेट्स आ सकती हैं, तो प्रिपेयर्ड आपको होना पड़ेगा। अगर आपने डिसाइड करा है सेटल होने का, तो आपको ये सभी चीज़ें के लिए प्रिपेयर रहना पड़ेगा। तो बाकी आपका क्या ओपिनियन है आप जरूर बताना। सो, अभी ना मेरी शिफ्ट खत्म हुई एंड एक और अपडेट आई Work Permit के रिलेटेड। इन कॉलेज में पढ़ाई कर रहे थे या इसके अंडर थे, जो होता है ना कॉन्ट्रैक्ट प्राइवेट पब्लिक कॉलेज का जो भी था सीन, वो था कि सितंबर से लागू होगा, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो भाई यहाँ पे आपको काफ़ी केयरफुल रहना पड़ेगा। It's very shocking, क्योंकि आपको सब फैक्टर्स कंसिडर करने पड़ेंगे अगर आप अभी Canada आने का सोच रहे हो। तो प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो ताकि सभी इससे अवेयर हो सके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। Thank you आप सभी का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।